हेलो स्टुडेंट बेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल अरिहंत लेक्चर गैस आज की इस वीडियो में बात करने वाले क्लास 10th मैथ का बिल्कुल वाइरल पेपर और इस पेपर को देखकर ही आप जान गए होगे कि यह जो पेपर हो बहुर जादे वाइरल पेपर है यह प 65 नंबर बिल्कुल पक्का हो जाएगा इस बार में बोर्ट एक्जाम में 98% लाकर स्टेट लेबल में अपना रेंक हासिल करना है इसके लिए मैं कुछ भी नहीं करना इस वीडियो को सुरू से लेकर पूरा आन तक देख लेना है यह 24 गडित का बिल्कुल वाइरल पेपर ज सालूसन के साथ है यह कुछ निर्देश दे दे गया है सिम्पली से आप पढ़ने ना इसको पढ़के मैं आपका टाइम बेस्ट नहीं करूंगा यहां से सबसे पहले सुरूता खंड जिसमें बहु बिकल्पी टाइब के प्रस्ण दे रखे ठीक है देखो आज मैं बहु बि है ठीक है आज हम यहां से देखेंगे खंड मोवे आपका दे रखा बिस्त्रित उत्तरिय प्रश्ण यहां से हम देखेंगे ठीक है तो इसमें सबसे पहला क्वेस्टन है यहां से आपका यह 50 मार्क्स का क्वेस्टन बूर्ड एक्जाम में पूछेगा यहां से देखो कैसा क पर इसको समझने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मेंदिया है तो माल लेंगे की अंडरूट ठीज आ इसका उल्टा मानते एक परिमे संख्या है यह हमने माल लिया अब देखो परिमे संख्या जो होती है वो P by Q के रूप में होती है या यहां पे Q एक्वल नाट जीरो ठीक है क्यों बराबर 0 नहीं हो सकता है हमारा जो पी और क्यू संख्या है यह क्या है कि सह अभाज संख्या है क्या है सह अभाज संख्या यानि किवल एक से भी भाजित होगी अभाज ठीक है सह अभाज संख्या है अब यहां पे तो हमने माल लिया इसको अंडर रूट 3 को क्या माल लिया पी बाई क्यों यहां पर अंडर रूट 3 बराबर क्या हो जाएगा पी बाई क्यों होगा ठीक है अब देखो हम क्या करेंगे कि दोनों पच्छों का हम वर्ग कर देंगे दोनों पच्छों का क्या कर दे स्क्वाइर बराबर पी का स्क्वाइर बटे के क्यू का स्क्वाइर ठीक है अब देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे इसका जब वर्ग होता है अंडरूर्ट 3 का वर्ग जब होता है यह क्या हो जाता है केवल 3 हो जाता है इसका वर्ग केवल 3 हो जाता है अंडरूट हड़ जाता वर्ग करते तो यहां पर हो जाएगा तीन बराबर पी का स्कॉयर अपान क्यू का स्कॉयर ठीक है क्यू को हम इधर बेजेंगे और तीन को कहां बेजेंगे इधर बेज देंगे यह हो जाएगा आपका क्यू स्कॉयर बराबर पी का स्कॉयर अपान ती अब देखो ये जो 3 है ये 3 क्या है? ऐने देखो इसको 3 जो है P से जिसको P क्या करती है? घरहे हैं कि देखे हैंacey? बिवाजित करती है बिवाजित करती है ठीक ये क्या तीन जो है P स्कॉयर को बिवाजित करती है तब जो तीन है न तब तीन क्या करेगी P को भी बिवाजित करेगी जब P को स्कॉयर को बिवाजित करेगी जिसे एक्जामपल आप समझो तो आहां पर Jaw這bu 16 से जोने कर रहा है चार चार्चुझास हृघिवाजित कर रहा तो나ा चार की प्रिषली इस से जोनेट को में हैं वही2017 क्यों से विणाने वक lequel फाती से वर ठेवा मेध्जूसार करेगा और अब किविल 1 को क्या एकि होग्ग में satisfies the यहां पर मानां लें यहां संख्या को लिग दो है two number one मान सकते हो अब यहीं पर लिग दो आप Q का square बराबर P की square की जगह पर हम क्या माल लिया 3 का square M का square 3 का square कर दो कि तो 9 हो जाएगा और M square अपने जगव पर रहेगा ठीक है और बटे में क्या है इसके 3 है यहाँ पर 3 लिग देंगे तो इसके बाद यह हो गया, अब यहां से आपका बचे का q² बराबर 3m², ठीक है, अगर यहां से m की value हम निकाले, तो m² बराबर q² by 3, ठीक है, q² by 3, तो दोखो हमने यहां पे तो आपको p को 3 विभाजित कर रहे थे, यानि कि यह भी क्या है, विभाजित है, और यहां पे q को भी 3 क्या कर रही है, विभाजित कर रही है, लेकिन हमने इस p by q को under root 3 को क्या माना था, एक परिमेर संख्या माना था, ठीक है, और यह सह भाजित संख्या है, जो परिमेर संख्या होती है, वो सह भाजित संख्या होती, कि वो एक से विभाजित होती, लेकिन यहां पे यह दो संख्या है यह हमारी परिकल्पना क्या है गलत है ठोकर यह लिखerg देंगे अतार्य यह क्या है मानने की विरोधा भाषब एक या सिर्णा निख्ञए इस परिमे संख्या यह सीड़ होता है इसके बात हॉक्स question देख लेते इसमें देखों नेस्ट question आपका है को नंबर ठीक है को नंबर देता है कि यदि 10 a plus b बराबर एक और 10 a minus b बराबर 1 अपान अंडर रूट 3 यहाँ पर दिरका 0 is less than a plus b is less than 90 degree तो a और b का मान इग्याद कीजिए ठीक इसको कैसे निकालेंगे यांसर सीट पर लिख लेते इसको यहाँ पर हम इस question को यहाँ पर राइट कर लिए ठीक यहाँ पर लिख लिया तब देखो यहां से कैसे हलोगा आपको यहां पर यहां लिखना 10 से 10 आपका क्या होगया रेल आ गया मतलब कड गया ठीक है अब यहाँ पर a plus a plus b बराबर क्या आ गया 45 अंस आ गया ठीक है तो इसको आप मान लो समीकरण नमबर एक यहाँ पर हम मानते हैं समीकरण नमबर एक तो इसके बाद यहाँ पर एक और भी हमको दे रखा कि 10 A-B बराबर एक बटा के अंडर रूट 3 तो यहाँ पर भी लिखेंगे 10 A-B एक्वल अंडर रूट 3 वन अपन अंडर रूट 3 हम जानते हैं कि 10 तीस अंस बराबर होता है एक बटा के अंडर रूट 3 यह चीज़े तो हम जानते हैं तो यहाँ सोचाएगा आपका 10 A-B बराबर 10 तीस अंस तेन से टेन गया अब यहाँ पर होजाएगा A-B बराबर 30 अंस ठीक है a-b बराबर 30 अंस अगर हम यहाँ से a की value निकाले कोई भी value आप निकालो a की value निकाल रहे यहाँ सोज़ेगा a-b बराबर 30 अंस अगर a की value निकालेगे तो a बराबर यह minus का b उस पर जाएगा तो plus का जाएगा 30 अंस plus b एक ही बाइलू क्या निकल गई एक ही बाइलू निकल गई तीस अंस प्लस भी ठीक है अब इस एक आप जो मान है वह समीकरण नमबर एक में रख देंगे यह समीकरण आपका दो बन जाएगा ठीक है तो यहाँ पर लिखेंगे कि समीकरण 2 से एका मान समीकरण एक में रखने पर ठीक है तो यहाँ पर एक बरावर तीस प्लस भी आया है और यहाँ पर समीकरण एक क्या है एक प्लस भी बरावर पैतालिस अंस अब यहाँ पे हम A की बैलू क्या लिख रहे है समीक्रण दोसे A बरबर trading plus B तिहां पे हम लिखेंगे कि A बरबर trading plus B जो भी मान रखना आप side में लिख देना A की बैलू क्या होज़ाएगे यहाँ पे 30ans plus B फिर plus का B है तो B बराबर अपका हो जाएगा 55 ठीक है अब यहां से हम क्या करेंगे यह 30 अंस आपका है 30 अंस को हम 잊ँगे इस पर ब्राबर 45 न से 30 जाएगा 15 भाग ब्राबर तो यह 15 बटे 2 हो जाएगा तो यह आपकी B की value B का माना गया ठीक यह किसका माना गया B का और यहाँ पे हम A का मान क्या निकाले थे अब इस B वाले मान को न हम उठाकर किसी भी समिक्रण में रख देंगे समिक्रण 2 में रख देंगे तो आपका यहाँ से value निकल करा जाएगा समिक्रण आपका 2 क्या है समिक्रण 2 क्या है A बराबर 30 अंस प्लस B ठीक है तो B का value हमने कितना निकला 15 बटे 2 निकला है तो यह हो जाएगा आपका 37.5 यह आपका A का अंसर हो गया और B का मान यह हो गया A का मान यह हो गया यही चीज़न से पूछ रका था कि यहाँ पे A तथा B का मान ग्या था यह सिंपल था थोड़ा मैं खीच दिया हूं लंबा लेकिन बहुत आसान है ठीक है इसके बात गर न कीजिए ठीक है question को लिख लेते हैं समझ लेते हैं यहाँ पर सबसे पहले हम कोई घनाब बनाना पड़ेगा ठीक है तो देखो घनाब जो होता न वो कुछ इस तरह से होता है यहाँ पर जानते हो कि घनाब बनाना ठीक है थोड़ा सा बना लेना यह इस तरह से होता है और यह भी धर इधर ही होगा ठीक है इधर इस तरह से होगा और यह आपका यहां से पाई होगा इस तरह से मिलेगा और यहां पर भी पाई होगा यहां पर इस तरह से ठीक है यह 3D टाइप का होता है इसके बाद इस तरह से होता है ठीक है और यहां पर दो घनाब की बात करा है तो इस सब्सक्क्राइब सबस्क्राइब कोरकि सब्सक्राइब और इसकी भी लंबाई A है और इसका जो h है, यानी हाई उचाई h है और इसकी जो b it है, यह वाली b it की बात कर रहा है यह चोड़ाई की यह b है ठीक है तो यहाँ पर उचाई तो same होगी चाहिए आप दोनों का लूग उचाई तो दोनों का same है और दोनों की चोड़ाई सेम है लेकिन यहाँ पे अंतर किस चीज का है अंतर आपको केवल यहाँ पे अंतर केवल किस चीज का है यहाँ पे लंबाई की अंतर है ठीक है इसका लंबाई ए है और इसका लंबाई नहीं टोटल लंबाई इसका 2A हो जाएगा तो यहाँ पे यही लंबाई ए हो तब ठीक है ए सेमी हो तब यहां पर घं का आयतन कितना हो जाएगा तब घं का क्या में यह क्यू बराबर दे रखा ठीक है अदर का कितना Cand spaces क्योग 54 से मि क्यूब को किवल क्यूब में बदल देंगे यानि इसका निकाल देंगे एका बैलू क्या जेगा चार हो जागा यहां पर देखो इसका घंन निकाल को चार से काटो चार कंब 1 निकालेंगे दोनों निकालेंगे तो इसकी भी बराबर या बढ़ रहे है तो यहां पर हम लेखेंगे कि लंबाई 1 बराबर 2 1 2 7 के उसके भीं 0 चार यह क्या कोर की लंबाई है चार दुना की लंबाई जो है आपका चार दुना की आठ सेमी आ गया ठीक है आप समझ पा रहे होंगे अगर नहीं समझ पा रहे होंगे तो कमेंट कर देना देखो यहां पर सिंपल है कि इसकी जो लंबाई है जब दो एक्ट होता तो लंबाई तना ता लेकिन धो ठोप की ओंपत दम्बाई इतना लंबाई हो गए और इसकी उचाई स्थीम है है तो हमने क्या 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 कि जब यहां पे कोर की जो लंबाई है यहां प combination up कर दिया तो इसकी कोर की लंबाई कितनी इन है चार है उतक और इसकी भी लंबाई चार है ठीक है यह होता है लंबाई गुड़िते चवड़ाई गुड़िते उचाई का यह घंक्यूब निकलता है ठीक है तो यहां से हमने क्या किया इसकी लंबाई में दो का मल्टिप्लाई कर दिया क्योंकि लंबाई बढ़ रहा है यहां पे यल बरा छेत्रपल का जो फार्मूला होता है वो ता टू अंडरूट ठीक है लंबाई गुरित्ते चौड़ाई प्लस चौड़ाई गुरित्ते उचाई चौड़ाई गुरित्ते उचाई प्लस इसके बाद उचाई गुरित्ते लंबाई उचाई गुरित्ते लंबाई ठीक है आप इ यहां पे B हो गया, प्लस चावडाई को किसे लिखेंगे B से, उचाई को H से, प्लस उचाई को फिर H से, लंबाई को L से, ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है? यहां सबी की रख देना, 2 और यहां पे L की रख देना, 8 है, तो 8 रख देंगे, 8 गुरिते, B की बेलू क्या है? यहां पे B की value कितना दिया है ठीक है तो B भी क्या होगा चार होगा जैसे लंबाई गुरिते चौड़ाई गुरिते उचाई दिया है हमने बताए कि A बराबर आपका जब 4 आगया तो B बराबर भी 4 हो जाएगा और यहां पे यह हो गया आपका लंबाई रूँड़ाई और उच्छाई, H बराबर भी क्या हो जाएगा, 4 से में, ठीक है, क्यूब निकल गया, अब इसके बाद यहाँ पर 8 और इसके जगह पर क्या है, 4 है, प्लस, B की जगह पी क्या है, 4 है, गुड़ते उच्छाई कितना है, चार है प्लस यहाँ पर H की वैलू 4 है गुरुत्य लंबाई कितना 8 है अब क्या करना इसका multiply कर देना है यह हो जाएगा 8 चोग के 32 प्लस यह हो जाएगा 4 चोग के 16 प्लस यह हो जाएगा 8 चोग के 32 अब यहाँ पर आपको जोड़ देना है 32 32 जोड़गे तो 64 प्लस 16 ठीक है अब यहाँ पर 16 को भी जोड़ दो आप इसमें यह आपका हो जाएगा 6 4 10 के सुनना और 6 1 7 8 इसका multiply हो जाएगा तो यह हो जाएगा 160 ठीक है वर्ग सेमी क्या जाएगा वर्ग सेमी बिल्कु सिंपल था question और important भी question है देख सकते कैसे हल किया एक फार्मूले पर रखा गया है और हमने इसकी लंबाई चोड़ा उचाई को देख लिया ठीक है इस तरह से इसके बाद नेश्ट जो इसमें question है वह आपका क्या है यह घर नमबर ठीक है निमलिकित साड़ी से माधिका इग्यात कीजिए सबसे पहले साड़ी को मांसर सीट साड़ी को दुखो 0 से 10 1020 2030 40 40 50 50 60 यहां पर में लिख लिए ठीक है अब इसको भी लिख लिया 12-12पारता यहां पर उन्यस हो जाएगा फिर एखा पिर आपका यहां पे 37 में 15 जोड़ दोगे तो हो जाएगा आपका 52 ठीक है बावन में 10 जोड़ दोगे तो आपका हो जाएगा 62 62 में 3 जोड़ोगे तो आपका 65 ठीक है यहां पे 65 है और यह भी संक्या आप जोड़ोगे तो 65 ही आता है जैसे यहां पे जोड़ लो 65 तो इसको सुत्र पर रख देंगे एन बाई टू के ठीक है यहां पे 65 में क्या कर देंगे दो से भाग देंगे त्यों जाएगा आपका यहां पे इसकी जो वर्ग अंत्राल है यह हो जाएगा और 30 में से 20 गटाएंगे तो हमारा क्या निकल कर आजएगा यह अच्छे और जो हम संक्या जिसमें पढ़ती है जैस्ट उसके ऊपर जो होती संक्या वह स्यप हो जाती है यहां पर यह क्या हो गई स्यप होगे ठीक है यानि कि संचवी बारम बारता होगे अब देखो सब चीज की बैलू हमें लिख लेना सबसे पहले उसके बाद हमें फार्मूला पर रखे निकाल लेना ठीक है एन बाइटू की बैलू क्या है ठीक है अब इसके बाद आपका यह यह की बैलू क्या निकल गई 18 यहां पर हो गई यल की यल बराबर 20 अब हमें एच की बैलू फाइंड करने तो एच बराबर क्या हो जाएगा 30 माइनस 20 यहां पर माधिका माधिका को एम से दिखाते तो माधिका यहां पर सब कुछ की बैलू में पता एल की बैलू कितना है एल की बैलू 20 है यहां पर पूट कर देंगे 20 प्लस एन बाई 2 की बैलू क्या है 65 बट्टे 2 रख दो या 32 दसमलो 5 रख दो ठीक है बात हो ही है तो आप रख देते 32 दसमलो 5 C F की बैलू क्या है C F की बैलू यहां पर 19 है यहां पर देख सकते हो C F की बैलू 19 है सभी को आप लिख देना माइनस का स्वरी यहां पर 19 प्टे में F की या है? F की बेलू 18 है, यहां पर पुट कर देगा? 18, गुडिते हैं, H की बेलू 10 है, यहां पर रख देंगे 10, ठीके? अब यहां पर हो जाएगा आपका 20 30 प्लस यहं से 32 दसमलों 5 में से 29 को घटा देगे ठीक घटा लो 32 दसमलों 5 में सो 29 घटा लेंगे 23 पांच में जीरो गया 5 बचा ठीक है इसके बाद यहांपर क्या 12 बार बार मपर नव गया 3 बचा यहांपर से 3 में से कर दो दो बारन से नो गया ऐग्यां थीक है शॉंटे में 10 से तो 10-20 में multiply कर दो बट्टे में 18 है तो यह आपका हो जाएगा 20 प्लस अब इसका multiply इसमें कर दो कि यह हो जाएगा 135 है ठीक है दसका multiply इसमें करेंगे और बट्टे में 18 है अठारक भाग आप इसमें दे दो तो 18-135 लगभग 7 बार में जाएगा तो 18 आते होता है कितना 126 ठीक है 7 बार में गया फिर point इसमें से जो बचेगा 126 के बाद point लगा कर लिखाएगा ठीक है यानि यह जो आएगा अगर आप 20 ठीक है 20 सी माधिका है यह वरगी क्रित माधिका है और वरगी क्रित माधिका होती चोल 10 20 30 इस तरह से दे इसी देना ठीक है इसके बात अंगा नंबर question लेहां पर लिखता है सबसे पहले तो आप मानलो यह आपका y है, यह कौण recommend यहाँ पर यहां पर एक सद्गेश एक और इसी से बोल रख एका है कि दो बिंदू you बिंदू 1 है, माल ले दे बिंदू A है और ये बिंदू B है, ये X सच से बिभाजित करते हैं, इस तरह से बिभाजित करते हैं, यहाँ पर आपको बिंदू A है, ये बिंदू क्या है 1,5-5 तो यहाँ पर लिख देंगे 1,5-5 और यहाँ पर जो B बिंदू है यह दे रखा आपका –4,5 यह हो गया आपका –4,5 ठीक है और यह एक सच के निर्देसांग पर है तो इसका जो निर्देसांग हो जाएगा यहाँ पर यह x,0 हो जाएगा ठीक है आप यह जो बैलू हो गया यह x1 हो गया और यह y1 हो गया यह आपका x2 हो गया और यह y2 हो गया ठीक है और यह x और यह हो गया y इतना हो गया ठीक है अब हम जानते हैं कि फार्मूला x बराबर और y बराबर दोनों जानते हैं x बराबर जो फार्मुला आता होता m1 x2 plus m2 x1 upon m1 plus m2 ठीक है और y बराबर क्या जानते हैं y बराबर होता m1 y2 plus m2 y1 upon m1 plus m2 ठीक है तो सबसे पहले देखो यहाँ पर x की बेलू x से दिया y की बेलू क्या दिरका है 0 तो यहाँ y की जिगर पर क्या रखेंगे 0 बराबर इसी को बाबर ऄदे निकाले थे themo one y2 की बेलू क्या है y2 की बेलू यहाँ पर 5 है ठीक है यह x2 और y2 की बैलू लिख लेना आप एक जगह y2 की मदिगे 5 हो जाएगा प्लस M2 M2 है तो M2 लिख देंगे इसी तरह से Y1 की value क्या है Y1 की value minus का 5 है क्या हो जाएगा minus का 5 इसके बाद नीचे क्या है M1 M2 है तो यहाँ पे लिख देंगे M1 plus M2 ठीक है अब दोखो यहाँ पे M1 M2 की multiply अगर 0 में करोगे तो पूरी क्या हो जाएगी यह 0 हो जाएगी तो 0 हो गया यह बराबर अब यहाँ पे M1 5 और यहाँ पे minus कचिन है और यहाँ पे plus काई जब इसमें multiply करोगे तो minus 5 M2 हो जाएगा तो इसको लिख देंगे minus M2 5 ठीक है अगर यहाँ पे इसको M1 अगर इसमें से 5 कामल ले ले जिसे यहाँ पे 0 बराबर 5 दोनों में है इसमें भी इसमें भी 5 कामल ले ले लेंगे तो यह बचेगा M1 minus M2 ठीक है 5 का multiply जब हम 0 में यह गुड़ा में इस पर जाएगा तो भाग में हो जाएगा तो यह सीधा 0 हो गया तो यहाँ पे आजएगा आपका M1 बराबर M2 ठीक है यह आप इसको इस तरह से पहले समझ लो कि M1 minus M2 आपका बच्चा जब यह आपका गुड़ा में इस पर गया तो भाग में जाएगा यह पूरा यह 0 हो गया आपके बाद बच्चा कि M1 minus M2 अब M1 और इसके बराबर की इधर ले जाएगी यह minus में उस पर जाएगा तो यह 0 है तो उधर जाएगा तो पलस जाएगा बराबर M2 यानि इसके कहने का मतलब कि जो M1 है वो M2 के बराबर है तीक है इसका काम अभी आएगा अब यहाँ पर हमें X की बैलू निकाला ठीक है एकस वाला हम क्वेस्चन यह लिख लेते हैं सुत्र फार्मूला तेहाँ पर X बराबर क्या है M1 X2 प्लस M2 X1 अपान M1 प्लस M2 ठीक है तेहाँ M1 M2 के बराबर है तेहाँ पर हम क्या करेंगे M1 की जगह पर भी अब यहाँ से X की बैलू आपका X दिया ही है यहाँ पर X की बैलू X दिया ही है तो यहाँ पर X रहेगा अब यहाँ पर M1 into X2 की बैलू क्या है X2 की बैलू माइनस का 4 है यहाँ पूट कर देंगे माइनस का चार और इसके बाद प्लस है तो प्लस M1 की बैलू वही रहेगी और X1 की बैलू क्या है यहाँ पे देख सकते हो X1 की बैलू 1 है तो यह तो ऐसी तरह रहेगी कि वहल 1 को 1 लिख सकते हो आप या मल्टिप्लाई में यह कुछ नहीं होता है अपान में M1 M2 को जोड़ देंगे तो 2 M1 हो जाएगा क्योंकि M1 यह भी है M1 यह भी है जोड़ जाएगा तो 2 M1 आ जाएगा इसके बाद यहाँ पे X बराबर क्या निकल करा जाएगा यह माइनस 4 M1 हो जाएगा तो माइनस 4 M1 पलस M1 है तो M1 लिख देंगे एक का मल्टिप्लाइ करेंगे तो वहीं जाएगा अपान में 2 M1 अब इसको हम हल करेंगे तो इदे को माइनस 4 M1 है और यह M1 पलस है तो यह घर जाएगा तो जाएगा माइनस 3 M1 अपान 2 M1 ठीक है M1 से M1 कड़ गया X की जो मान आगया माइनस 3 अपान 2 आगया इसी को हमको निकालना था ठीक है इसी को क्या करना था निकालना था यहाँ पर निकल कर आगया X अच दोरा भी भाजित करने वाले बिंदू की निर्दे सांग की ग्याद कीजिए तो वो क्या गया एक का 0 आ गया एक का क्या गया y का तो 0 दिया ही है और x का क्या गया माइनस 3 अपान 2 तो आप लिख देंगे माइनस 3 अपान 2 कामा 0x अच का क्या है निर्दे सांख है इसके बाद next question यहाँ पर देखते हैं यहांपर 4 नमबर ठीक है चष़नमर की बिंदु A के निर्दसांख की ग्यात की किजिए जहां B एक ब्रित का ब्यास यांनि कि आपको एक ब्रित बनाना इस तरह से और यहांपर A by क्या है ब्रित का ब्यास लेके जिसका केंद्र जिसका केंद्र 2 कामा माइनस 3 यानि इसका एक केंद्र यहां पर ओ है और इसकी बेलू 2 कामा माइनस 3 दे रखा है तता बी के निर्देसांग भी दे रखा है जो भी है यहां पर एक कामा 4 दे रखा है अब हमसे एक निर्देसांग यानि कि इसका बिंदू एक निर्देसांग इसका निर्देसांग हमसे पूछ रखा है, इसको answer sheet पे लिख लेते हम, यहाँ पे इसका हम चीतर बना लेते हैं, सबसे पहले हम बृति इस तरह से बना लेंगे, और इसका ब्यास जो है A B है, ठीक है, A और B है दे रखा है, जैसे question को अनुसार, उसका केंद्र एक है, ओ, लिख रखा को अनुसार, ठीक है, अब इसका निर्देसांग हमसे पूछ रखा है, मालेक इसका जो निर्देसांग है, वो X1, क Armand Y1 है ठीक है, और यह जो value हमारा है, यह x का है, यह आपका जो value x2 और y2 का है, ठीक है, इसके निर्देसांग की जयात करने के लिए, हम जानते है कि x बराबर होता है x1 प्लस x2 अपान 2 ठीक है और y बराबर क्या होता है y1 प्लस y2 अपान 2 ठीक है एक एक चीजों को हम निकाल लेते सबसे पहले x को निकालते है त्याँ पर x की value कितना है 2 है तो इसको 2 लिख देंगे 2 बराबर x1 की value क्या है x1 ही है x1 प्लस x2 की value क्या है x2 की value 1 है 1 अपान 2 है तो 2 लिख देंगे ठीक है 2 का multiply 2 में होगा तो यह हो जागा 4 बराबर x1 प्लस 1 अब यहां से x1 की value हम निकाल सकते यहां से x1 बराबर यहां से प्लस में इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा 4-1 यहां से x1 की value आ गई वो क्या गई तीन अब यहां से हम देखो y1 की भी value निकाल सकते हैं देखो y की 1 क्या है माइनस का 3 तेहां पर रखेंगे माइनस का 3 बराबर y1 की value क्या है y1 ही है प्लस y2 की value क्या है चार बट्टे में 2 है दो का multiply इधर होगा तो माइनस 6 हो जाएगा यहां पर हो जागा y1 प्लस 4 चार यह माइनस में इस पर आएगा तो प्लस स्वरी प्लस में इस पर आएगा तो माइनस में तो यह हो जागा y1 बराबर अंसर हो जाएगा इतना तक तो उन्हें पूरा कर लिया ठीक है अब इसके बाद नेश्ट क्वेश्चन देख लेते हैं जो की इंपोर्टेंट है यहां पर यह ठीक है यहां पर दूसरे नंबर पर आता है कि किनी पांच खंडों को हल कीजिए तो यहां पर पहला है कि के का मान इग्याद कीजिए जिसके लिए समिक्रट 2X प्लस KY एक्वल एक और 3X माइनस 5Y बराबर 7 का एक अधितिय हल है ठीक है यह अधितिय हल कैसे निकालते है इसको देख लेते हैं आप सबसे पहले इस क्वेश्चन को हमने यहां पर लिकली आंसर सीट पे अब देखो इसकी हम कं प्लस कं पेर कर देंगे ठीक है इसका जो कंपेर होगा वह एवन X प्लस B1y प्लस C1 से करने पर ठीक है तो यहां पर एवन की बैलू क्या क्या निकल कराई एवन कि जिगब पर 2 लिखा हुआ है बीवन की जिगबर के लिखा हुए है कि और सीवन की जिगब पर 1 लिखा तो इसका जब compare आप करोगे तो a2 की जिगर पर क्या निकल करा रहा है 3 a2 बराबर 3 and यहां पर आपका b2 बराबर क्या निकल कराएगा minus का 5 ठीक है minus का 5 and c2 बराबर क्या निकल कराएगा 7 ठीक है तो हम जानते हैं कि एक अधिती हल के लिए a1 upon a2 equal b1 upon b2 equal not c1 upon c2 ठीक है यह इसका अधिती हल के लिए हम फार्मूला यह लगाते हैं a1 की बैलू क्या है 2 है तो 2 रग दो आप अपान में a2 की बैलू क्या है 3 है तो 3 रग दीजिए अब फिर बराबर लगा दीजिए b1 की बैलू क्या है k है k लगा दिया हमने इसके बाद b2 की बैलू minus का 5 है तो minus का 5 लगा दो equal not c1 की बैलू क्या है 1 है तो 1 लिख दो और यहाँ पे c2 की बैलू क्या है 7 है तो 7 लिख कर या तो आप चाहो तो इसको इन दोनों को लेकर हल कर सकते हो या चाहो तो इसको और इसको लेकर हल कर दो कि मान के का सेम आएगा ठीक है इसको इसको भी हल कर सकते लेकर इसको इसको भी लेकर कर home कर सकते हैं इसको इसको लेकर हल कर Jagtha lihat 1 दो बटे के 3b 21 कि एक πουल नाथ कि यह पांज माइनस का पांच माइनस का 5 जब उसमें गुढ़ा करेंगे तो कि यह बराबर क्या जेमा है माइनस 5 इसमें गुढ़ा मान हो जाएगा ठीक है माइनस दस बटे के तीन यह हो जाएगा अंसर नेश्ट देख लेते क्वेस्टन क्या है अब देखो यहाँ पे पहला कर लिया इसके बाद फ़र नमबर दे रखा है कि तीन दसमलों पांच सेमी त्रिज्जा के एक अर्ध गोले पर एक संकु के रूप म एक खिलावना है ठीक है खिलावने की संपूर उचाई यानि पूरी उचाई जो बताया गया है 15.5 सेमी है खिलावने का संपूर प्रिष्टियर्च छेतर फल ज्याद कीजिये č चार नमबर का क्वेस्शन है ठीक है तो इसको लिख लेते हैं सवाल को समझने के लिए सवाल क लेंग बेज को समझना पड़ता है यह बोल रहा कि तीन दसलों पांच से मित्र जागे अर्ध गोले पर एक संकू के रुप में खिलावना रखा गया यानि कि आप यहां पर क्या बना देंगे इस तरह स्वरी यह इस तरह का बनेगा थोड़ा सा ठीक है यहां पर क्या है ब्रीद ठेसे के जो तरग गोला is की त्रिजा 3.5 से जो इसके नीचे की ट्रिचाथ किसैंग त्रिफोल फाइप सेमी होगी इसकी केब कॉट में से इसकी उचाई कितनी हो गई यहां से हम भी देंगे 3,5 जब हम 3,5 को निकाल देंगे बन शुर। थिका पंदरः शुर। पांच में से तीन दसनों पांच को निकालो तो पांच में से पांच गया जीरो पॉइंट है यहां पर 15 में से तीन गया बारा तो यहां पर किवल संकु की उचाई की बात करें तो यह कितना आ गया 12 सेमी आगे कितना गया 12 सेमी समझ गये होगे इस अर्थ जो गोला है इसका त सिर्जा के बराबर होगी टिके तो इसकी जो संपूर उचाई थी खिलवने की फंदर दस्रूपांज सेमी ती जिसमें सहाम इस तीन दस्रूपांज सेमी को यहां रड़ निकाल दिए. जब यहां तक हम निकालेंगी, यह चीज़े निकल जाएंगी तो मिस का उचाई पता पता चल्वा, इस संखु का उचाई पता चल्जाई क्या निकल कर आ गई is 12 स हभिक है. जब संख कर यह बढ़ाबर अंडर रूट आर का स्कॉयर मतलब इसके त्रिज्ता कितनी तीन दसनों पांच है इसको 3 दसनों पांच रख दो प्लस में ऐसी कितना है 12 है तो 12 का स्कॉयर कर देंगे थिक है यह हो गया आप देखो जब इसको हम हल करेंगे ति क्या आयेगा एल बराबर आपका हो जाएगा यह इसको हम हल करका आप इसका multiply करोगे ठीक है तो यह 12.25 के लगभग आएगा 12.25 प्लस इसका वर्ग करोगे तो 144 आएगा बारबर हम अब इसको आप एड कर देंगे simply ठीक है एड करोगे इसको तो यह हो जाएगा आपका पांच और 49 ठीक है तो इसमें पहले एड नहीं इसमें होगा ठीक है चार और दो 6 हो जाएगा ठीक है और 25 को तो पॉइंट पाइग दो और इन संख्या लोगों संख्या में जोड़ दो इसमें 144 जोड़ देंगे तो 42 आपका 6 हो पिर चारिक 5 हो जाएगा 156 आपका आजाएगा ठीक एल बराबर जब यल को आप वर्ग कर दोगे न ये लगभग 12.05 की लगभग आता है कितना आता है 12.05 के आप वर्ग करके देख ले ना इसका अब हमके क्या निकालना है संपूर वक्र प्रिष्ट का छेदरफल ठीक है संप अर्ध गोले का प्रिष्ट प्रिष्ट प्लस संकू का वक्र प्रिष्ट संकू का वक्र प्रिष्ट ठीक है अर्ध गोले का जो प्रिष्ट का सूत्र होता है वो टू पाई आर का स्क्वायर होता है प्लस संकू के वक्र प्रिष्ट का जो सूत होता है वो पाई आर एल होता ह अब यहाँ पर 2 तो 2 है पाई को अभी रहने दो आर जो तरिज्या है वो कितना 3.5 सेमी का स्क्वाइर प्लस पाई को रहने दीजिए आर की बेलू क्या है 3.5 है और उचाई एल कितना निकला है 12.5 है यह हो जाएगा अब गुर्थे में 12.5 ठीक है अब यहाँ पर इसका हम किये ते उपर तो क्या निकल कर आया था उड़ते 12.25 इसका वर्ग करेंगे प्लस पाई ठीक है अब इसका मल्टिप्लाइस में करेंगे इन दोनों का तो यह 43.75 आएगा ठीक है अब इन दोनों में क्या कामन उसको कामन ले लेते पाई कामन ले लो यहाँ पर इसका मल्टिप्लाइस में कर दोते हो जागा 25 के 10 2 दूना के 4 1 5 पॉइंट 2 दूना के 4 2 कम 2 ठीक है यह 24 दसनों पचास हो जाएगा प्लस अब यहाँ पर पाई कामन ले ले यहाँ बचा क्या 43.75 ठीक है अब इसको जोड़ देना आपको जोड़ोगे तो क्या आएगा अब दुखो इसमें 75 जोड़ देंगे तो यह 5 का 5 हो जाएगा 75 12 के 2 हो जाएगा हाथ में लगा एक इसके बाद 4 और 3 हो जाएगा 7 एक 8 फिर 4 और 2 6 तो जाएगा 68.25 ठीक है यह क्या हो जाएगा 68.25 आपका हो जाएगा पाई की बैलू रख देना अर्ध गोले का वकर पेश निकल जाएगा पाई का बैलू क्या रख सकते हो आप तीन दसनलों एक चार भी रख सकते हो, बाइस बटे साथ भी रख सकते हो, उतना करकर आपका अंसर आजाएगा, नेश्ट देख लेते हैं क्वेस्टन, यहाँ पे नेश्ट है क्वेस्टन, गह नमबर, तिक सिद्ध कीजिए कि अंडरूट 7 एक परिमे संख्या है, यहाँ पे मतबते रखा है, घह नमबर में क्या क्या वाल्यू दृख स लेका, कोसट थीटा बराबर कितना है, यहाँ पे चार बटे की 5, टकले चार बट्टे के 5 तो यह पर लिख देंगे 4 बट्टे के 5 हमको value किसका निकालना है sin theta cos theta plus 10 square theta का यहाप लिख देंगे sin theta into cos theta ठीक है plus 10 square theta 10 square theta ठीक है इसका हमें मान निकालना है अब देखो इसका मान कैसे निकालना है सबसे पहले तो आपको एक क्या बनाना है समकोड त्रिभूज इस तरह से बनाना है इसका नाम A, B और C दे देंगे अब हम जानते कि लाल बटे अगर कक्का को हम लिखेंगे तो यहां से कास की बैलू क्या जाएगी देखो यह साइन की हो गई और यह कास की हो गई कास मतलब आधार बटे कड आधार मतलब 4 क्या है आधार है आधार यह हो गया और इसके बटे में कड है तो कड क्या जाएगा आपका 5 है जाएगा क्योंकि कोस थीता बरबर क्या होता आधार बटे कड यह अधार की बैलू दिया है और यह कड की दिया यह अधार हो गया यह कड हो गया यानि कि यह क्या है अपका लंब का बैलू नहीं दे रखाई ठीक है और यहोगी आपका कड और यहोगी आपका आधहार ठीक है यह चीजे और इसका बैलू में नहीं देना दिया है तो हम जानते हैं कि कड़ बराबर जो हमारा सुत्र होता है कड़ का स्कॉयर बराबर होता है अधार का स्कॉयर प्लस लंब का स्कॉयर ठीक है यह अधार कार्ड वाला नहीं अधार है बेस अधार मतलब बेस है यहाँ पर कर्ण का स्कॉयर क्या है कर्ण के जिगर पर पांच का स्कॉयर बराबर अधार का स्कॉयर का मतलब अधार के जिगर क्या है चार का स्कॉयर हो जाएगा प्लस लंब की भी मैलु नहीं दे रखा ठीक है तो हम यहां पे लिखेंकेорм paint No अ convince का स्क्षायर भी लिख सकते हो यह होजाएगा आपकाय स्कॉर है अब द्दो को यहां पे इसको खोल कर दोगा पांच प्रिशATHAN की 25 यहां चार्चुक्र के शोलर प्लस लंब का स्क्वायर अब यह 16 प्लस में इस पार गया तो माइनस में हो जाएगा तो आपका लंब का स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा 25 माइनस 16 ठीक है जब 25 में से 16 जाएगा तो क्या बचेगा 9 बचेगा क्या बचेगा आपका 9 अब यहाँ पे हम iraspir कर देंगे लंब का IRE बराबर 3 का 209 9 को 3 3 के 9 तो स्कार से क्या जएगा कर जाएगा और यहाँ पे मतलब बराबर आपका क्या जाएगा 3 आगया ठीकर Corat कर कर के एगा तीकर corp A और C की Value क्या गई तुकर्बunde मान किसका निकालना है साइन कास 10 स्कौार ठीटा का यहां पर हम लिख लेते हैं साइन ठीटा कोस ठीटा प्लस 10 स्कौार ठीटा ठीटा ठीके अब यहां पर साइन ठीटा की बैलू क्या है देखो साइन ठीटा का मान क्या था लंब बटे की कर ठीके तो लंब क्या है लंब तीन बट्या बट्ये में कर्ड क्या है 5 स्वाओं सफी निद्ड कर्त पांश तो धो इस टैसर थीटा चार बट्या सब्स क्या होता है अदार को पेआ क्या है और अधार इन दोनों का क्या हो जयगा इसको आर ठीक है इस तरह से अब यहां पर हो जाएगा आपका 4 13 गार्ष और 15 15 प्लस अब जो जाएगा त्म सुरह के दना तरह चार चुब के 16 ओप यहे आप इसका इधर उधर multiply करके भी कर सकते हो या लासा दोनों में से ले सकते हो जो आपको सुविधा पड़े वो कर लो ठीक है यसे आप 16 का multiply कर लोगे तो 16 दुना के 32 और 16 कम 16 और 163 19 ठीक है 192 प्लस यहां इसका पड़ दो यहां 59 पैतालिस के 5 ठीक है और 9 दुना के 18 18 और 4 ठीक है 30 और यहां पे इस तरह से भी कर सकते हैं ठीक 16 85 के 0 हाथ में लगा 8 और 16 दुना के 32 8 40 ठीक है 400 हो जाएगा इन दोनों को एड़ करना है इसे 5 और 2 को एड़ करेंगे तो हम 7 आएगा और 9 दो को एड़ करेंगे तो आपका 11 आएगा ठीक है इसका भाग लगबग कितने बार में जाएगा वन पॉइंट ठीक है सम्थिंग में जाएगा इतना भाग देकर देदना यही आपका फाइनल आंसर होगा इसके बाद नेश्ट आपका है यहां पे अंगा नंबर की निमलिखित बारम बारता साड़ी से एपका मा निग्याद कीजिए यदि विद्यार्थियों की प्राप्तांकों का माधिप पचीस है यानि समांतर माधियाप का पचीस दे रखा है और इस साड़ी को हल करके मुझे इस एपका मान फाइंड करना है यही निकालना है देखते हैं माधियाद की निकालने के लिए यह दोनों संख्याओं को सब्सक्रा Ik developed बीस और दस को जोड़ेंगे तो 30, 30 में 2 का भाग देंगे तो यह हो जाएगा आपका 15, ठीक है, इसके बाद 30, 20, 50, 50 में 2 का भाग देंगे तो हो जाएगा 25, 40, 30, 70, 70 में 2 का भाग देंगे तो 35, और यहाँ पे 50, 40, 90, 90 में 2 का भाग दोगे तो 45, अब यहाँ पे दिखो, यह यह आपका मध्यमान x की value निकल गी और विद्यारतियों के संख्या जो होती है बारंबारता मतलब उसे f से दिखाते और यहाँ पर लास्ट में क्या निकालेंगे x into f निकालेंगे यहाँ दोनों का multiply निकालेंगे ठीक है यहाँ इंटू का मतलब इंटू है एप और x को क्या कर तीस और 6 दौना के 12 13 15 ठीक है यहीं 25 चके 1500 ठीक है चापंचे 5 थीज और चादूना के 12 15 15 यहाँ पर इसका मल्टिपलाई करेंगे तो 350 हो जाएगा अब इसकी बाद हम इसका मल्टिपलाई करेंगे तो 555 के 22 2222 हो जाएगा यह हो गया ठीक है अब यहां से हम क्या-क्या कि यहांपे एक पांच है यहां पर बाकिस बार्ठ को लिख देंगे इसके बद दो ओल को जोड़ोगा पंधर पंधर के बीस के पांच नब गरमाइए सब्सक्राइब पांच होगा इसके पांच फाले को जोड़ दक टेन पांच एक छ साब ऑन ज ст एक साइस But गुआ तने इसमें देखो 5 2 7 7 5 12 12 13 15 ठीक है इसको लास्ट में जोड़ेंगे प्लस में लिखेंगे ठीक है तियों जब पंद्र के 5 हाथ में लगा एक और यहां पर जब दो तिन पांच एक छो ठीक है छो हो जाएगा और इसका एक हासिल सातसों पच परण हो जाएगा सिग्मा है एक्स की असातसों पच पर ब्लस 15 को भी लिखेंगे थैंहाँ पर प्लस ंप्लस 15 प्लस 15 ठीक है यहींड कि हमारा जो सिंग्मा Erfx की बैलो आगई वह क्या गई सिंग्माग एक rumor इनgen्टू एकस की बैलू शाते सों पच जोड़ा प् पंदरा च्छ एकईस एकईस च्छ आपका जोड़ दोगे तो 27 है यह जगा 27 प्लस में एफ है तो यह अपको लिख देंगे प्लस एफ ठीके अब यहां से हमारा सिग्मा एफ की बैलू कितना आ गई कि 27 प्लस एफ हागी ठीके अब हम जानते हैं कि हमारा मादिका भी इसमें देरखा है अब हम जानते हैं कि मादिका बराबर जो फार्मूला होता है वो क्या होता है मादिका बराबर यहाँ पर sigma ये sigma f into x upon sigma f ठीक है तो मादिका कितना तरख़ा है मादिका पचीज तरख़ा तीक है पचीज लिढ़ sigma fx की value क्या है ये है 775 5 प्लस 15 f बटे में और इसकी sigma f की value क्या है 27 प्लस f 27 प्लस f ठीक है अब यहाँ पर इसका multiply इधर हो जाएगा तो यह हो जाएगा 25 in bracket 27 प्लस F बराबर 775 प्लस 15 F ठीक है यह हमने लिख दिया आप देखो इसको कैसे हल करना है अब इसका multiply इसमें हम पढ़ेंगे ठीक है तो यह आए जाएगा 675 आजाएगा ठीक है आप इसको पढ़ लेना 675 प्लस 25 प्लस 25 प्लस 15 F बराबर 775 प्लस 15 F अब यह यहाँ पर 25 25 तो अपने जगा पर आएगा 25 यहाँ पर फै इधर आएगा तो माइनस प्लस तो माइनस का 15 F बराबर 755 अपने जगह पे है 755 माइनस 675 जो है ये किसमे है ये प्लस में इस पर आएगा तो माइनस में 675 ठीक है अब यहाँ पे 755 में से 675 घटा दोगे ये बच जाएगा आपका 80 और इसमें से 25 में से 15 जाएगा ये हो जाएगा 10 F ठीक है 10 F बराबर कितना हो गया 80 और F बराबर आपका हो जाएगा ये गुड़ा में है 10 उस पार जाएगा तो भाग में हो जाएगा बराबर की परस्चानतर का रूल कहता है 10-10 रिलाए गया मतलब खतम हो गया F बराबर आपकी बैलू क्या हो गई F बराबर ध्यान देना है आपको ठीक है इसी चीज में बच्चे गलती कर देते इसका फार्मूला इसमें लगा देंगे इसका फार्मूला इसमें लगा देंगे और इसी में गलती माधिका का, मतलब साइडी से माधिका बहुलक निकालना है, साइडी से बंटन माधिका निकालना है, इन सब चीजों को मैंने डिटेल्स में 3-4-6 वीडियो दिया हूँ आपको, उसको आप जरूर देख लेना, तो साइडी से बहुलक कैसे निगालेंगे, स्रेडी को यहाँ पर बना लिए ठीक है, इस तरह से आपको बनाना है, बोड़िक्जा में, बकायदे पाई स्केल से खीच कर, अब इसके बाद हमें बहुलक की ग्याद करना, दुको इसमें सबसे अधिक बारम बारता देखना है, यानि आप अगर अपने सब्दों समझों स सबसे बड़ी संख्या इसमें साब खोजो, ठीक है, सबसे बड़ी संख्या आपको मिलें 12, यह जब 12 मिलती है, यह आपका हो जाता है, F1 की बैलू 12, और अगर F1 की उपर जाओगे, तो F0 की बैलू मिलेगी आपको, ठीक है, यानि कि कोई भी संख्या 0 से सुरू होगी, 0 से बड़ा 1 होगा, 1 से बड़ा 2 होगा, ठीक है, एक की उपर हम जाएंगे, तो 0, तहाँ पर F0 की बैलू हमको क्या मिल गई, 10 मिल गई, अब यहाँ पर इसके नीचे जब हमें, F2 की बैलू क्या होगी, 6 होगी, ठीक है, और सबसे बड़ी संख्या जो F1 है, उसका जो वर्ग अंतराल है, वो क्या है, एक, दो, तीन, ठीक है, एक, दो, तीन, इस चोथे नमबर पर, एक, दो, तीन, चोथे, 60 से 80 इसका वर्ग अंतराल हो गया, यह आपका L की बैलू हो गया, और 80 में से 60 को घटा देंगे, एक की बैलू निकल जाए, इन्ही सब चीजों को हमको नीचे लिखना पड़ता है, जैसे यहाँ पर लिखेंगे, सरवाधिक बारम बारता किसका है, यहाँ पर लिखना पड़ेगा, ठीक, आपको बोर्ड एक्जामें लिखना पड़ेगा, सरवाधिक बारम बारता, कितना एफोन की बैलू, अब बारह है, तो सरवाधिक बारम बारता क की वर्ग अंतराल क्या है लिखेंगे कि सर्वाधिक तरह से लिख लेना सर्वाधिक बारंबरता का ठीक है बारंबरता का वर्ग अंतराल ठीक है कितना है 50 80 को से तुक है अब यहां से सीज हमको 2 चीजे मिलेगे एक तो cracking मिलस्ट आपको कितना इल बराबर 60 है क्या लोर लिमिट एंड इसी में से हम एच को घठा देंगे यहां पे बराबर 8-6 ठीक इसी को 80 में से 60 को घठा देंगे यह जाएगा बीस आपका किस की बैलू आजायगी है जब आपम अशी में से साठ को यैसरी में से गटा देंगे यानि हायर लिमिट मॉनस लोवर लिमिट तो आपका 20 यह की बैलू क्या निकल कराए जीगी 20 ठीक है और यहां पर और भी बैलू भी बैलू उमने निकला आप 0 की बैलू कितना निकला है हम जानते हैं जो फार्मूला होता है बहुलग बराबर क्या होता है बहुलग बराबर L प्लस F1-F0 अपान 2F1 ठीक है 2F1-F0-F2 इंटू में हाइट ठीक है यानि उच्छाई इतना कुछ लिग लिए सब कुछ आपको रख देना है L की बैलू कितना है 60 है तहां पर 60 को रख द प्लस F1 की बैलू क्या है F1 की बैलू 12 ठीक है यहाँ पर 12 रख देंगे 12-F0 की बैलू क्या है 10 है तो 10 रख दो बटे में 2F1 ठीक है 2 है गुरित्ते F1 की बैलू क्या है F1 की बैलू 12 है तहां पर रख देंगे 12-F0 की बैलू 10 है तो 10 रख देंगे यहाँ इसके बाद minus है तो minus लगा देंगे f2 की value क्या है? 6 है तहाँ पर हम क्या लिख देंगे? 6 गुडिते में h की value क्या है? 20 है तहाँ लिख देंगे 20 अब इसी को हमें solve करना है और हमारा बहुलक क्या जाएगा? निकल कर आ जाएगा, ठीक है? देखो इसको कैसे solve करना है? 60 को रहने दो इसी तरह से प्लस 12 में से आपका 10 जाएगा 2 बचेगा 2 का multiply 20 में कर दोगे तो वज़ाएगा आपका 40 है simple ठीक है ये तो समझ में आ रहा है 12 में से 10 गया 2 2 का multiply 20 होगा 40 अब यहाँ पे हो गया 12 दुना के 24 है और ये 10 और भलबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब यहां से 12 में से यह सोरी यह 24 होगा न हमने हाँ मिश्टेक किया है यह 12 दुना के 24 होजाए 24 में से 16 जाएगा तो आपका कितना बचेगा देखो 16 यह हमारा फाइनल अंसर होगा कोई समझने प्रावलम तो नहीं होई होगी तो अगर आपने विडियो को लायक नहीं तो इसके नाड़िक पर oni zero की बैलू रखी की इसके सामने का वुए इसके यहां से ल की बैलू निकली और इसमें से इसको घटा है एच की बैलू निकली ठीके सिंपल सबकुछ निसके बाद फार्मुला ये था बौलक का इस फार्मुले पे रखा एंड सभी बैलू को ये कि परिमे संख्या सत्रा अपांटू का इसक्वाइर इंटू फाइब का दस्मलों पर साथ निमलिखित में से किस दस्मलों इस्थान तक जाएगा ठीक है इसका हमको गुडा करना पड़ेगा देखो पी सिंपल है बिल्कुरे हम सत्रा दो का इसक्वाइर गुडित्य और इसमे आप भाग दो ठीकि यह भाग कुछ एका कितने स्थान तक जाएगा किटने इस्थान पर बढ़ा देंगे तो डसमलों के भाद यहां पर जिरो बढ़ जाता है ठीक है धसे इक जीने स्एगा और आडदोना के सोला इससे घटा दो जीरो साथ में से चे गया एक इसे एक कड़ गया ठीक है अब इसके बाद एक जीरो हम दस्मुलों लगाने के बाद तीन इस्थान तक जीरो बढ़ाते अब इसका हम भाग देंगे तक यह जाए गा बीस पंचे सव यहां पर टोटल पूरा का पूरा समाप्त हो जा रहा है तो मरा जो दस्मुलों कितने इस्थान तक गया दो ही इस्थान तक गया ठीक पॉइंट के बाद एक दो यहां पर देखते है क्या क्या दे रखा है देखो यहां पर कीस दस्मुलों इस्थान की बाद समाप्त होगा तो दो इस्थान के बार समाप्त हो रहा है और यहाँ पर एक चीज़ देख सकते हो कि दूसरा है कि बिंदू माइनस 3 कामा 5 की y अच्छ से दूरी क्या होगी देखो बिंदू के यहाँ पर लिख देते हैं y अच्छ से जो दूरी होगी ठीक है जो y अच्छ से दूरी होगी वो x होगी y अच्छ से दूरी क्या होगी x होगी और x की बैलू यहाँ पर क्या देखा है यह x की बैलू और यह y की बैलू x की बैलू माइनस 3 दे रखा है तो यहाँ पर आपसर नबर a ही आपका करेक्ट हो जाएगा इसके बाद यहाँ पर है कि संख्या 144 की अभाजी गुड़न खंड में भाज अभाजी गुड़न खंडों की घातों का योगफल ग्याद कीजिए ठीक है यहाँ पर 144 का गुड़न खंड कर दो सिंपल है आपका कैसा अंसर सीट पे देखते हैं म следкие 144 ठीक है 144 यहाँ पafa기에 कौन नंबर है तीसरा नंबर तीसरा डाल दना इसको मों हम अगर इसका गुड़न खंड करें दो गुड़न जाए दो गुड़नंक़ धो Gmail धो जुड़न के चार टीन आपका दो बार है इन दोनों Zoe अभाजी संख्या क्या हैं दोनों क्या सभाजी संख्या इनके घातों को जोड़ो चार और दो 9 को जोड़ो गया अप्य होजाएगा अ挑ούμε झारा Season date दी करेक्ट हो जाएगा इसकी बाद दे रखा जाए लौसर 132.280 तो मसर 132.283 होगी ठीक है यहां पर पहली संख्या है और आपकी दूसरी संख्या है और यहाँ पर लघस दे रखा है हमसे क्या मसर पूछ रखा है ठीक है तो इसका हमद फार्मूला क्या जानते हैं मसर पहली संख्या पहली संख्या गुरित्ते दूसरी संख्या दूसरी संख्या बट्टे में बट्टे में आपका क्या हो जाएगा लासा अब देखो मासा बराबर आपका हो जाएगा आपसे ठीके मासा बराबर आपका क्या पहली संख्या इसमें क्या है एक सो बत्तीस है ठीके त दूसरी संख्याब का क्या है 288 है 288 रख देंगे बट्टे की लॉसर क्या दे रखा है 31 68 लॉसर दे रखा बराबर हो तो मूल बराबर होने के लिए क्या जानते हैं कि दी बराबर 0 तो मूल बराबर होती है समिकर दे रखा कि 3x2-12x2-0 इसकी हम कंपेर किसे कर देंगे दे बराबर ब का स्क्वार माइनस 4C से ठीके इसका फार्मूला है इसका कंपेर हम a x2 प्लस b x प्लस c बराबर 0 से करने पर दे अब यहां समझानते हैं d बराबर b का square b के जगवा माइनस 12 है ठीक है तो माइनस 12 का क्या हो जाएगा square minus 4 है तो 4 उरते a की value क्या है a की value 3 है तो 3 रख दो c की value क्या है c की value m है तो m रख दीजिए अब इसको हमें solve करना है ठीक हल करना है कैसे हलोगा 12 बरह हम 144 1224 minus सैं तो यह प्लस हो जाएगा स्कोर में ऌतल में माइनस क्याइस कवह 12m अब यहां से आपका 12m किसम ते मैं इसमें मिनस में इस पाव आ बराबर के ठीक सिर्धी बराबर की है जीरो एसके बराबर रख दो होगा वह 12 होना चाहिए तो यहां पर आपसर नंबर डी आपका क्या है बार आपका च्छठवा है कि समिकड़ 5 एक स्कार माइनस 3 एक्स प्लस टू एक्वल 0 की मूलो का योग होगा ठीक इसका भी कंपेर आप एक्स स्कार प्लस बी एक्स प्लस नमबर धीक स्कार कंपेर एक्स स्कार डीको का आपका क्या करेक्वां आपक होगा टांबबूट 4 एक्स स्कार किका त। अज्म पन्रोद याां मूलो का योग प्लस प्लस नमबर अपका श्रीक्षेट यहां पर भी देखो यह चीज़े जो है न इसका भी compare करना पड़ेगा a1 x प्लस b1 y ठीक है बराबर c c1 अब इसका भी compare करोगे तो a2 x प्लस b2 y बराबर c2 इसी से compare करके ठीक है सभी की बैलू को लिख लेंगे जैसे मापको यहां पर बता जबें अब देक्सका लिख लेके करना हैं एवन के क्या है x अबैक भी किने पर कु Rouge है थीकथर किर दिन्हें की वली कै वह जोगी एक और ह만को यहां पर b1 रखेंगे इस तरह से b2 बराबर lambda और c2 का value जो है 35 है ठीक है c2 बराबर 35 अब दो कोई इतना चीज हमने लिख लिया ठीक है अब इसकी compare हम क्या कर देंगे a1 upon a2 equal b1 upon b2 equal not c1 upon c2 सभी की value को रख दो आप a1 की value यहाँ पर 1 है तो 1 रख दिया a2 की value क्या है 2 है तो 2 रख दिया बराबर b1 की value क्या है 2 है तो 2 रख दिया b2 की value क्या है b2 की value यहाँ पर देखो lambda है तो यहाँ पर क्या रख दोगे lambda रख दोगे equal not c1 की value क्या है 7 है तो 7 रख दिया c2 की value 35 है तो डो एक्वल टापां लेंडा LN Getting opportunity to make theom До Mukर 2009 चार चार ओकि अ शोचीजर को तो में बता दिया एक पेपर में था यह भी बता दिया हूं ठीक एक इसको भी आपnis देख लेगल आ आपका साइन एकतीशल्स और यहसल्ए अबका शाइन 90 अंस 31 अंस इसको cos लिखेंगे cos में लिखेंगे यहाँ पर आपका हो जाएगा sin 31 अंस है sin 31 अंस और यह भी हो जाएगा cos 90-31 बराबर sin 31 अंस यह दोनों कट कर बराबर कितना हो जाएगा एक तो आपसा नंबर C आपका correct हो जाएगा इसके बाद यहाँ पर यह पंदर नंबर देखेंगे सब चीजें बता जोगे तिर्भूज वाला अच्छी तरीके से यदि बृत्य की परिधी और छेत्रफल का संख्यात्मक रूप समान तो उस बृत्य की त्रिज्या क्या होगी यह हम से पूछए ठीक है अब वो त्रिज्या इसके हम कैसे निकालेंगे यह सबसी इंपोर्टेंट त्रिज्या निकालना इसके लिए हम क्या करेंगे यहाँ पर बृत्य की परिधी बराबर बृत्य का छेत्रफल ठीक है तो निकल जाएगा बृत्य का परिधी परिदी बराबर बृत्य का छेत्र फल यह हो जाएगा ठीक है तो बृत्य की परिदी जो होते ही हो टू पाई आर होती है बृत्य का जो छेत्र फल होता है वो पाई आर का स्क्वाइर होता है यहां से पाई से पाई कटा है आर से एक आर कटा आर बराबर आपका क्या हो गया दो मात्रक हो जाएगा तेकि यही आपकी त्रिज्या आजाएगी तो यहाँ पर क्या है देखो त्रिज्या क्या होगी त्रिज्या दो मात्रक होगी आपसन नमबर एक करेक्ट हो जाएगा इसके बाद यहाँ पर एक थोस धातु की घनाप जिस 9 गुरते 8 गुरते 2 दरखा मीटर और घन का आयतन दो मीटर दरखा घनों की संख्या बराबर एक फार्मुलरत होता है कि घनाभ ठीक है घनाभ का आयतन बटे के घन का आयतन ठीक है घन बटे में दो दो बचा है चार बचा है चार दुना के आठ और इसका जो आंसर आएगा घनों की संख्या कितनी होगी ahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahanahan और 20 को जोड़ेंगे तो 30 30 में दो का भाग देंगे तो 15 हो जाएगा 30 20 को जोड़ेंगे तो 50 50 में दो का भाग देंगे 25 40 30 को जोड़ेंगे 70 70 में दो का भाग देंगे 35 ठीक है अब यहां पर इसका मल्टिप्लाई इदर कर देंगे तो पांचों की 20 हो जाएगा x into f है तो यह आपका x है मध्यमान और बारम बारता को यह आप से दिखाते दोनों का multiply यहाँ पर होता है इसके बाद 15 75 हो जाएगा आपका ठीक है यहाँ पर 25 छक्या आपका 1.5 हो गया यहाँ एक सो पचास हो गया इसके बाद यहाँ पर 35 ठीक है 45 की 20 4 3 की 12 12 और 2 आपका कितना हो जाएगा 14 140 इसके बाद 45 है कम 45 ठीक है यहाँ से आपको निकालना क्या है यहाँ से sigma f और यहाँ से sigma f x निकालना है sigma f into x अब simple इसको जोड़ दो 5 5 10 ठीक है दो ही बार है तो यहाँ पर 10 हो गया 10 की 0 हाथ में लगा एक और 4 आठ यहाँ पर 8 5 13 ठीक है 13 7 20 22 22 एक हासिल 23 ठीक है यहाँ पर 3 और यहाँ एक दो दो और इसका दो हासिल 430 आपका आगया क्या सिग्मा एफ एक्स अब यहाँ आपको जोड़ दो यहाँ पर 5 4 9 1 10 अच्छा 4 10 20 यहाँ पर की बैलू क्या गई 20 आ गए अब यहां समझानते कि मादी का बराबर जो फार्मूला होता है तक कि सिंपल है इसका मादी का बराबर सिग्मा एप इंटŪ x अपान सिग्मा एप ठीक है सिग्मा एप की बैलू किटना 430 है और इसका बैलू 20 है यहाँ पर को सबाइब नौनिके अठाईane democrat समांतर माध्य और बहुलक कर्मस्य 12-j8-21, तो माधिका क overlays ön, इसका पता करेंगे। तो आरहा में सकता है समांतर माध्य निहें अठाईज फषनाघी और 12-23-16, तो माधिका के टिन हां तर्ञें तो पर मस्य आए, इसका सुत्र होता है। वह ताब भवangel बरबर यहां जो सुत्र है कि बहुलक बरबर 3 मादिका 3 मादिका ठीक है माइनस 2 माध्य यह सुत्र वता है ठीक है यह 2 माध्य ग्रहण देणाभ यहां प riding Yetu My नहीं दिया माधिका और को एसे रहें दो माइनस यहां पर टू मादिका ऑसर्छा को यहां पर आपका हो जआएगे 16 गुडित्य थ्रीम आदिका अब यहां पर क्या हो जएगा इसका मैं प्लस में हो जाएगा यहां से आपका हो जाएगा थ्री माधिका बराबर बराबर 16 अपने जगह पर है 16 त्यक्ति और यह माइनस में है इस पर आएगा बराबर के तो प्लस में जाएगा प्लस ऑटो से लियु bracky और यहां पर आपका इपने से लिए और यहां पर आपका बराबर इस पर जाएगा द्खेए आपका 22 बटे के से गाने और यहां पर तुझत हे और डूरने के से चेठोए 3-4 के 12 ठीक है तीन दुना के 6 और इसका एक बचा 3-4 के 12 माधिका जो आएगा आपका 24 आएगा ठीक है तेहां पर आपसर नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा इसके बाद 19 नंबर है कि निम्निखित बारंबरता बंटन का बहुलक वर्ग ग्याद किजिए ठीक है तो बहुलक वर्ग यह किसमें सबसे बड़ा इसमें कौन सी संख्या है बारंबरता देखना आठ है इसका जो बहुलक वर्ग होगा वह तीन से पांच होगा ठीक है तीन पांच होगा तहां पर आपसर नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा इसके बाद 20 नंबर क्वेस्चन है कि निम्न कि मैंने वर्ग अंतराल लिख द्या इहां पर लिख लिया धीक है और यहांपर यहां पी क्या लिख लिया बारंबरता लिख NICKके तो इतना तो लिख लिए अब मनें लिख़ी अब इसका हम क्या नansasकंगा दे को यहां पर वाइस चोंड़ा आपर 50 यहां हम équर Bayis की इसका सूत्र होगा n by 2 ठीक है यहनिए इसकी संख्या क्या पचास यहाप तो यहापको ऑप पचीज़ प्रकोंदल क्या ओप आईगा 25 में आएगा ठीक है जीरो से 10 हमें नहीं आएगा यहां तक इसके बाद हम कहां तक पहुंच चुके हैं यहां दूसरी का पूरा हमें इंडिकर चुके हैं तीसरा question आपका है कि निम्लिकित समिकड़ युगम को हल किजिए ठीक है 3 upon x plus 2 upon y equal 11 और यहां पर 4 बटे की x minus 5y बराबर 7 इसको अगर यह नहीं कर पा रहे हो तो आप इसको भी हल कर सकते हो एक भीन एक बटे 3 हो जाती है जब उसकी answer में एक जोड़ दिया जाता है और वह एक बटे 4 हो जाती है जब इसके हर्च एक घटाया जाता है तो वह भीन ग्याद कीजिए ठीक है जैसे अब कोई भी भीन, एक भीन, एक बटे तीन हो जाती है, जब उसके अंस में एक जोड़ दिया जाता है, तो वह एक बटे के चार हो जाती है, उसके अंस की बात करा कि जब जोड़ दिया जाता है, एक बटे तीन हो जाती है, जब उसके अंस में एक जोड़ दिया जाता ह ठीक है और वह एक बट्टे चार हो जाती है जब उसके हर से घटाया जाता है यहां पर एक सवाई है और यहां पर एक सवाई यह उपर कांस हो गया नीचे का हर हो गया ठीक हर में से एक घटाया जाता है तो यह क्या हो जाती है एक बट्टे के चार हो जाती है इसी समीकड़ों आपको हल करना आ जाएगा ठीक है यहां पर चौथा नंबर क्वेस्चन है कि एक मंदीर की उचाई 15 मीटर है मंदीर के सीर्ष से सड़क के दूसरी और बने भवन के सीर्ष का उन्यन कोर 30 संस है तता भवन के पाद का ओमनों कोर 45 संस है सीद कीजिए कि भवन की उचाई 5 अंड कोर 45 से यदि स्तंब की उचाई 40 मीटर तो सीद कीजिए कि भवन की उचाई ठीक है इसको भी आपको सीद करना दोनों से कोई कर सकते हो पांचवाय की एक ठोस एक संकू के अकार का है जो एक समान अधार की त्रिज्या की अर्ध गोले पर अध्यार उपित है यदि अर्ध ग करना है ठीक है अगर ये क्वेस्टन नहीं जानते है तब बारत से में 16 से में 20 से में ब्यास वारे धातू के तीन ठोस गोलों को पिगलाकर एक ठोस गोला बना जाता है इस ठोस गोले का ब्यास ही ग्याद किजिए ठीक है ये पूरी सालूसन के साथ वीडियो होगई आज के अगर इसका कहोगे तो मैं सालूचन दे दूँगा ठीक है यह जो है लेकिन आप कहोगे तब दूँगा अगर मैं दे देता हूं आप नहीं देखोगे तो कोई मत्तब नहीं होगा वीडियो पसंद आ तो लाइक जिरू करना मिलूंगा चिनेश्टी वीडियों तब तक के नहीं देखोजाज़ क्यों तो लाइक है